hello friends, मैं रेनू आप सभी का फिर से स्वागत करती हूँ अपने Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, आप सभी को देख के ही पता चल गया होगा कि मैं आज क्या बनाने वाली हूँ। तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज मंचूरियन। तो नाम सुनते ही और देखते ही आ गया ना आप सभी के मुंह में पानी। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, इस टाइम रेस्टोरेंट बंद हैं तो हम बाज़ार का नहीं खा पा रहे हैं। दोस्तों, मैं तो ये भी सलाह देती हूँ, अगर रेस्टोरेंट खुले भी हों तो प्लीज़ आप बाहर की चीज़ें अभी अवॉइड कीजिए, घर पे ही बनाइए, घर पे ही खाइए। घर पे भी हमारे बिल्कुल बाज़ार जैसी चीज़ें बन सकती हैं। तो दोस्तों चलिए बनाते हैं हम। दोस्तों, यहाँ पे मैंने एक बाउल ले लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी कैबेज। आधा किलो कैबेज है। कैबेज को मैंने पहले कट कर लिया था, फिर मैंने इसको ग्राइंड में पीस लिया था और इसका मैंने कॉटन के कपड़े में अच्छी तरीके से पानी निकाल के इसको मैंने बिल्कुल ड्राई कर लिया है। एक मैंने प्याज ली है जो बारीक चॉप कर ली है। अब मैं डाल दूँगी इसमें इसको। और दोस्तों, अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पर अच्छी रेसिपियां देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा। तो दोस्तों, इसमें मैंने एक शिमला मिर्च डाल दिया है जो मैंने उसको भी बारीक चॉप कर लिया था। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ काली मिर्च पाउडर आधी चम्मच। काली मिर्च से इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा, इसलिए मैंने इसमें काली मिर्च ऐड की है। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच गरम मसाला। अब इसमें मैं डालूँगी सॉल्ट। सॉल्ट हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं हम। अब इसको मैं अच्छे बढ़िया तरीके से मिला लेंगे, अच्छे से मिला लेना है इसको। अब ये हमारी मिल चुकी है। तो मैं इसमें धीरे धीरे करके कॉर्नफ्लोर डालूंगी और धीरे धीरे ही डालना है हमें, एकदम इसमें ऐड नहीं करना है। धीरे धीरे डालते जाएं और धीरे धीरे चलाते जाएं, बढ़िया से हाथों से मिलाते जाएं, जिससे हमें पता चलता जाएगा कि बढ़िया सा हमारा एक डो बन के रेडी हो जाएगा, जिससे बॉल बढ़िया सी बन जाएंगी। ना तो हमें ज़्यादा थिक चाहिए, ना तो हमें ज़्यादा ढीला डो चाहिए। देखिए, मैं संग में ही डालती जा रही हूँ धीरे धीरे और चलाती जा रही हूँ। यहाँ पे देखिए, मेरा ये एक डो तरीके का बनके रेडी हो चुका है दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए, मैं छोटी छोटी इनकी बॉल्स बना लूँगी इस तरीके से। ये देखिए, अब ये देखिए इस तरीके से मैं सभी को बना के रख लूँगी। यहाँ पे मैंने सभी बना ली हैं। अब चलिए इनको मैं करूँगी फ्राई। फ्राई करने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख ली है। कढ़ाई में तेल भी मैंने पहले से ही ऐड कर दिया था इसमें, जिससे ये गर्म हो जाएगा। अब इसमें मैं अपनी बॉल डाल रही हूँ जो हमने अभी बनाई थी, सभी हमने डाल दी हैं इसमें।
और दोस्तों, इसका हमें मीडियम ना तो ज़्यादा हाई रखना है, ना तो ज़्यादा लो रखना है। इसको हमें बढ़िया तरीके से चलाते जाएं और फ्राई करते जाएं। वेज मंचूरियन सभी को बहुत ही पसंद आता है, चाहे बड़े हों चाहे बच्चे हों। वेज मंचूरियन का नाम ही सुनते मुंह में पानी आ जाता है, बहुत ही बढ़िया लगता है दोस्तों। मुझे तो बहुत बढ़िया लगता है वेज मंचूरियन, तो मैं आज बना रही हूँ और आप सभी के संग शेयर कर रही हूँ। वेज मंचूरियन बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हो सकता है, बिल्कुल restaurant style. यहाँ पे देखिए, जब तक बॉल्स रेडी हो चुकी हैं सिक्के बढ़िया तरीके से, मैं इनको सभी को निकाल लूँगी। ये देखिए, यहाँ पे मैंने सभी बॉल्स निकाल ली हैं। अब चलिए बनाते हैं हम इसकी ग्रेवी। दोस्तों, यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख ली है, तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें मैं डालूंगी चार लहसुन की कली जो मैंने कद्दूकस कर ली थी और एक हरी मिर्ची जो मैंने बारीक चॉप कर ली है। अब इसमें मैं डालूंगी अदरक जो मैंने उसको भी कद्दूकस कर लिया था। अब इनको मैं कर लूँगी बढ़िया तरीके से भून लूँगी, चलाते जाऊँगी और भूनती जाऊँगी। यहाँ पे देखिए ये भून चुकी है, तो इसमें मैं ऐड करूँगी एक प्याज जो मैंने बड़ी बड़ी स्लाइसों में काट के रखी थी और एक हरी एक शिमला मिर्ची है उसको भी मैं इसमें डाल दूँगी। वो भी मैंने बड़ी बड़ी शेप में काट के रखी हैं। इसको मैं बढ़िया से चला लूँगी और इसमें मैं डालूँगी सॉल्ट थोड़ा सा। सॉल्ट मैं इसलिए डाल रही हूँ जिससे प्याज और शिमला मिर्च पकने में मदद करेगा ये। जब तक कि ये हमारी पक रही हैं तब तक मैं घोल बना लेते हैं हम। यहाँ पे मैंने कटोरी ले ली है, उसमें पानी डाल दिया है। अब इसमें मैं एक चम्मच डाल रही हूँ कॉर्नफ्लोर। धीरे धीरे करके डालना है हमें, एकदम नहीं डालना है, इससे हमारे लम्स पड़ जाएंगे, इसलिए धीरे धीरे डालते जाएं और इसको मिलाते जाएं। देखिए यहाँ पे प्याज और शिमला मिर्च भी पक के रेडी हो चुकी हैं। अब इसमें मैं डाल रही हूँ शेजवान सॉस, इसको भून लेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी आधा ढक्कन सोया सॉस, इसको भी बढ़िया से चला लेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी आधा ढक्कन विनेगर, इसको भी हम चला लेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ टमाटो केचप। अब इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से चला लेंगे। कॉर्नफ्लोर का घोल दोस्तों मैंने इसलिए बनाया है कि जो ये हम ग्रेवी बना रहे हैं उससे हमारा ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाएगी। अब इसमें मैंने एक गिलास पानी ऐड कर दिया है। अब इसको बढ़िया से चलाते जाएंगे और बढ़िया से देखिए हमारे पानी में उबाल आ रहा है। आधी चम्मच मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और सॉल्ट डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग। काली मिर्च पाउडर है आधी चम्मच। बढ़िया से पानी में देखिए खदक आ रहा है।
दोस्तों, यहाँ ग्रेवी मैं थोड़ी पतली सी रखूँगी, ज़्यादा गाढ़ी नहीं करूँगी। ये देखिए, ये बॉल्स हैं, मैं इसमें ऐड कर दूँगी क्यों मुझे थोड़ी दोस्तों ग्रेवी इसकी पतली ही पसंद है तो यहाँ मैं पतली ही ग्रेवी बनाऊँगी इसकी। अगर आप सभी को गाढ़ी पसंद है तो आप गाढ़ी बना सकते हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि इसी तरीके से बनाएं। देखिए, इसमें जो मैंने कॉर्नफ्लोर का घोल बनाया था उसको इसमें ऐड कर दिया है, जैसा कि मैंने अभी बताया, जिससे हमारी ग्रेवी थिक होगी और बिल्कुल बढ़िया रेस्टोरेंट स्टाइल बनेगी हमारी वेज मंचूरियन। थोड़ा सा इसको पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें मैं पकते ही हमारे ये देखिए आधा ढक्कन और मैं इसमें सोया सॉस डाल रही हूँ। देखिए दोस्तों, बनाते ही बनाते मेरे तो मुंह में पानी आ रहा है, बहुत ही बढ़िया लग रही है, खुशबू भी बहुत लाजवाब आ रही है। दोस्तों, अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाएं, बच्चों के लिए बड़ों के लिए बनाइए और खाइए। बहुत ही बढ़िया वेज मंचूरियन हमारी बनके रेडी हो चुकी है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने सर्व कर ली है अपनी वेज मंचूरियन। देखिए दोस्तों, देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है दोस्तों, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनाई है मैंने। अगर दोस्तों आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप सभी को मेरी ये वेज मंचूरियन का वीडियो कैसा लगा है। धन्यवाद, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।